नमस्कार दोस्तों, मैं प्रोफेसर Harshad Karad एक बार फिर से आप सबके साथ हूँ और आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल में दिल से स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, Supreme Court ने जो रिसेंटली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलिंग दिया है Sedition के बारे में, आज के हमारे इस शॉर्ट वीडियो में हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, आज के हमारे इस वीडियो में हम देखेंगे कि Sedition का ऑफेंस क्या है, इसका मिसयूज़ किस तरीके से होता है। उसके बाद हम ये भी देखेंगे कि Supreme Court ने इस ऑफेंस के बारे में इससे पहले क्या कहा था। ठीक है, जो पंजाब हाई कोर्ट का जो निर्णय था इसके ऊपर उन्होंने क्या कहा था वो भी हम देखेंगे। और लास्टली में हम यही देखेंगे कि Supreme Court का जो आज का जो निर्णय आया है उसमें Supreme Court ने आखिर क्या कहा है। ठीक है, और इसका जो है लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस वहाँ पे क्या होने वाला है और इसका इम्पैक्ट कैसे होगा, इसके इन, इन सब बातों के बारे में हम हमारे इस शॉर्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेशनल होने वाला है, इसको लास्ट तक देखिए। और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ को पाने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं, इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं Sedition के ऑफेंस के बारे में। Sedition का ऑफेंस जैसे कि आप जानते हैं 124 A IPC में आपको दिया गया है। ठीक है, इसमें इसका क्रक्स अगर आपको बता दिया जाए कि जो कोई आदमी मतलब बाय वर्ड से, बाय एक्सप्रेशन से, बाय और बाय एनी विजिबल रिप्रेजेंटेशन से अगर आप अपने देश के खिलाफ कोई हेटरेट फैला रहे हैं या फिर अगर आप डिसअफेक्शन की फीलिंग फैला रहे हैं, ठीक है, किसके खिलाफ, गवर्नमेंट इस्टेब्लिश बाय लॉ के खिलाफ। ठीक है, अभी यहाँ पे जो वर्डिंग दिया गया है गवर्नमेंट इस्टेब्लिश बाय लॉ, इसी के बारे में यहाँ पे ज़्यादातर मिसयूज होता है। अगर कोई प्राइम मिनिस्टर को कुछ बोलेगा तो यहाँ पे ये माना जाएगा कि ये गवर्नमेंट इस्टेब्लिश बाय लॉ के खिलाफ डिसअफेक्शन फैलाना है। आपने देखा होगा कल परसों हनुमान चालीसा मतलब वो गाना चाहते थे मतलब सीएम के हाउस के सामने। इवन Supreme Court ने जो कल का जो निर्णय आया है इसमें हनुमान चालीसा का भी जिक्र किया गया है। उन्होंने ये भी बोला गया है कि हनुमान चालीसा गाना ये तो कभी इसमें तो कोई देशद्रोह नहीं है, मतलब यहाँ तक Supreme Court ने इसको माना गया है। तो इसके मिसयूज़ के केसेस अगर आप देखोगे तो नंबर ऑफ टाइम्स इसको बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया जाता है। ठीक है, अगर आपने ये भी देखा होगा मतलब मॉब लिंचिंग का ऑफेंस, जो मैं, मैं हमेशा जब भी हम हमारे जुडिशरी के क्लासेस में हमेशा ये मैं बताता हूँ कि जब मॉब लिंचिंग के केसेस हो रहे थे तो हमारे देश के 40 बुद्धिजीवी लोगों ने, ठीक है, जो मतलब जिन जिनके नाम पे कितने सारे बुक्स उन लोगों ने लिखे हैं, उन लोगों ने प्राइम मिनिस्टर को, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को एक लेटर लिखा कि सर मॉब लिंचिंग के बारे में हमारे देश में कोई लॉ होना चाहिए। इस बात के कारण भी उन लोगों के खिलाफ Sedition लगा दिया गया था। ठीक है, विनोद दुआ जो पत्रकार थे, ठीक है, बहुत बड़े पत्रकार थे, आप लोगों ने उनका भी नाम सुना होगा, तो उनके उनके ऊपर भी यहाँ पे केस हो गया था जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर को क्रिटिसाइज़ किया था for handling the Covid situation. ठीक है, को, अभी कोरोना के समय में जो प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरीके से कोरोना की परिस्थिति को हैंडल किया था उसके ऊपर पत्रकार ने जब प्राइम मिनिस्टर को क्रिटिसाइज़ किया गया था तो वहाँ पे उनके ऊपर भी Sedition के केसेस लगा दिए गए थे। तो ऐसे नंबर ऑफ इंसिडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे Sedition का बहुत ज़्यादा समय से मिसयूज़ होता है।
ठीक है, Supreme Court ने इसके बारे में कई बार कहा है, ठीक है, कई बार कितने सारे केसेस यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, जिसमें Supreme Court ने इसके मिसयूज़ के बारे में वहाँ पे बातें कही है। ठीक है, इसके पनिशमेंट भी अगर आप देखोगे तो एक तो ऐसा है कि तीन साल से कम पनिशमेंट हो सकता है या फिर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ हो सकता है। ये जो गैप है, इस गैप के बारे में भी लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने कई बार वहाँ पे एक ऑब्जेक्शन रेज किया है। लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने खुद रिकमेंडेशन दिया था कि ये गैप थोड़ा सा कम होना चाहिए, otherwise it will leads to the discrimination. अगर किसी ऑफेंस के लिए तीन साल तक का सज़ा या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट का सज़ा, ये इतना बड़ा जो डिस्क्रिमिनेशन है, इतना बड़ा जो गैप है, इससे डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। ठीक है, कुछ लोगों को कम पनिशमेंट, कुछ लोगों को ज़्यादा पनिशमेंट, इस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन के बारे में भी लॉ कमीशन ने बोला था। अभी इसके बारे में रूलिंग अगर आप देखोगे तो वहाँ पे मतलब Supreme Court ने जो है सबसे पहले यहाँ पे आ, मतलब अगर हम रूलिंग देखेंगे, ज, आ, मतलब आप बैक स्क्रीन पे देख सकते हैं, तो Supreme Court ने पहली बार एक ये यहाँ पे रोमेश थापर का जो केस है, Romesh Thapar versus state of Madras 1950 का जजमेंट है, इसमें ये पहली बार वहाँ पे कोर्ट के सामने आया था। तो वहाँ पे बहुत ही फेमस जज जिन्हें हम जस्टिस पतंजलि शास्त्री के नाम से जानते हैं, तो इन्होंने यहाँ पे रूलिंग दिया था। इन्होंने यहाँ पे कहा था कि Sedition का ऑफेंस का यूज़ जो है हम स्पीच एंड एक्सप्रेशन को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, पतंजलि शास्त्री ने ये रिमाइंड भी किया था कि जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट चल रहा था, ठीक है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए कौन से कौन से रिस्ट्रिक्शंस रहेंगे, वहाँ पे सपोज सोवरेनिटी है, पब्लिक ऑर्डर है, पब्लिक ऑर्डर भी बाद में लाया गया था। तो ये जो आ, मतलब इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस है या फिर किसी का डिफामेशन है, कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट है, मतलब ये यहाँ पे एक स्टिक एंड नोज थ्योरी की तरह काम करता है। मैं हमेशा एक क्लासेस में ये बात बताता हूँ कि अगर आपके पास कोई लाठी है तो आप जैसे चाहे घुमाना चाहे घुमा सकते हैं, मगर ये दूसरे के नाक को टच टच नहीं होना चाहिए। अगर आपका लाठी आगे वाले के नाक को टच होता है तो आपका जो लाठी घुमाने का जो अधिकार है वो वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। उसी तरीके से आपको बोलने की आज़ादी है, आप बोल सकते हैं जो बोलना चाहे, मगर इससे किसी का डिफामेशन नहीं होना चाहिए, इससे देश का सुरक्षा खतरे में नहीं आना चाहिए, इससे किसी का इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका मतलब आपका जो speech and speech and expression है, इसके ऊपर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस वहाँ पे लगाए गए हैं। जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट चल रहा था कि क्या यहाँ पे इन रिस्ट्रिक्शंस में Sedition का भी नाम होना चाहिए, तो वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो मेकर्स थे उन्होंने इंटेंशनली इसको अवॉइड किया गया था। इंटेंशनली उन्होंने बोला कि वहाँ पे डिस्कशन हुआ था, हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे, लोकमान्य तिलक जी है, महात्मा गांधी जी है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे जो मतलब फ्रीडम फाइटर्स हैं, इन लोगों को इस Sedition के ऑफिस में ट्रायल किया गया था और इनको यहाँ पे पनिशमेंट भी सफ़र करना पड़ा था। ठीक है, महात्मा गांधी जी ने मान लिया था कि भाई मैंने ऑफेंस किया है, मगर लोकमान्य तिलक का जो ट्रायल है वो बहुत ही ज़्यादा इसमें कॉन्ट्रोवर्शियल था, बहुत ही ज़्यादा डिबेटेबल था, बहुत ही मतलब फेमस ट्रायल जिसको कहा जाता है। उन्होंने आखिरी तक यहाँ पे मतलब खुद को डिफेंड किया, बोला कि मतलब ये Sedition नहीं हो सकता। Sedition के ऑफेंस में अगर आप देखोगे तो नीचे एक्सप्लेनेशन में बताया गया है कि अगर आप कुछ गवर्नमेंट की पॉलिसी के खिलाफ कुछ बोल रहे हैं, मतलब आपका पर्पज़ ये है कि उस पॉलिसी को आप चेंज कराना चाहते हैं, ठीक है, ना कि सरकार के खिलाफ द्वेष फैलाना चाहते हैं, so that can not be the sedition. ठीक है, अभी आप विनोद विनोद दुआ का भी अगर आप केस देखोगे, वो चाहते थे कि प्राइम मिनिस्टर कोरोना की सिचुएशन को अच्छे से हैंडल नहीं कर रहे हैं और यहाँ पे वो एक प्रॉपर पॉलिसी बनाए, इस तरीके का उनका मोटिव था। तो Supreme Court ने वहाँ पे भी कहा था मतलब विनोद दुआ का जो केस है, मतलब यहाँ पे government of India versus Vinod Dua का जो केस है, वहाँ पे भी Supreme Court ने कहा था कि ये ऑफेंस वहाँ पे नहीं हो सकता, ये मतलब Sedition का ऑफेंस वहाँ पे नहीं हो सकता। उसके बाद जो मैंने आपको बताया था Punjab and Haryana high court का जो रूलिंग है, Tara Singh Gopichand versus state of मतलब स्टेट ऑफ पंजाब का जो केस है, उसके बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी यही कहा था in a case of Ramnandan versus state of Uttar Pradesh. आपको स्क्रीन पे ये सब केसेस देख सकते हैं। तो इन दोनों केसेस में Supreme Court ने जो है मतलब मतलब इन हाई कोर्ट ने जो है सेक्शन 124 A को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया था, ठीक है, मतलब ये संविधान के अनुसार नहीं है, it is a violation of speech and expression, ये मतलब इन दोनों हाई कोर्ट ने वहाँ पे कहा था। अभी ये जो हाई कोर्ट का जो निर्णय है इसको चैलेंज किया गया, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जजमेंट है, ठीक है। ये जजमेंट आप मतलब Supreme Court का कल का जजमेंट अगर आप देखोगे तो वहाँ पे भी इस जजमेंट का मेंशन किया गया है, Kedar Singh versus state of Bihar 1962 का जजमेंट है। तो ये Kedar Singh versus state of Bihar का जो जजमेंट है इसमें 5 जजेस बेंच था, ठीक है। कल के आपने केस में सुना होगा कि मतलब जो आ, मतलब सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया भी जो थे वो भी वहाँ पे बोल रहे थे कि सर वो पहले वाला जजमेंट जो है 5 जजेस बेंच का रूल मतलब जजमेंट का जजेस का जजमेंट है, उसको ये 3 जजेस का बेंच रूल नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे आर्गूमेंट किया जा रहा था। तो मगर यहाँ पे Supreme Court ने इसको बहुत ही मतलब जिसको हम बोल सकते हैं चालाकी से इसको हैंडल किया है। Supreme Court ने कहा कि मतलब उन्हीं का आर्गूमेंट लिया, ठीक है, जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने जो कोर्ट के सामने कहा था कि ये मतलब Sedition का जो ऑफेंस है इसको हम रिकंसिडर करना चाहते हैं, इसको हम एक मतलब ये मतलब इसको भी हम आज के ज़माने में ये अभी थोड़ा सा हमें हमें भी रिलेवेंट नहीं लगता है। तो उनके आर्गूमेंट से ही कुछ पॉइंट पकड़ के Supreme Court ने कहा कि आ, हम ये मानते हैं कि गवर्नमेंट भी यहाँ पे एग्री हो चुका है, ठीक है, मतलब on the submissions of the solicitor general of India हम ये मानते हैं कि गवर्नमेंट भी यहाँ पे एग्री कर रहा है कि ये जो ऑफेंस है अभी समय के साथ नहीं है, ठीक है, इसलिए हम यहाँ पे अपना ज़्यादा वक्त जो है मतलब इस ऑफेंस की वैलिडिटी को चेक करने में नहीं लगाना चाहते, ठीक है। Court may not invest time in examining validity of section 124 A once again, ये Supreme Court ने यहाँ पे कहा था। इसलिए हम यहाँ पे बस ये कर रहे हैं कि मतलब ये ऑफेंस जो है इसको अभी हम कुछ समय के लिए स्टे करेंगे जब तक गवर्नमेंट इसको उसके ऊपर कुछ वहाँ पे रिकंसिडरेशन करें, ठीक है। आपने सुना होगा कि मतलब जब एनडीए गवर्नमेंट का जब इलेक्शन कैंपेन चल रहा था तो उन्होंने वहाँ पे ये स्ट्रिक्टली बोला गया था कि हम Sedition के ऑफेंसेस को ज़्यादा मजबूत करेंगे, ठीक है, उनके मैनिफेस्टो में ये वहाँ पे देखा गया था। और ये जो अपोजिशन वाले में जो यूपीए सरकार जो है, ठीक है, मतलब कांग्रेस वाली जो सरकार, कांग्रेस के जो अलायंस वाली जो सरकार है, उन्होंने कहा था कि हम Sedition को हटा देंगे। तो पॉलिटिकली भी इस सेक्शन का जो है वहाँ पे इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट हमारे यहाँ पे चलता रहता है, ठीक है। तो ये जो ऑफेंस है मतलब यहाँ पे इसके ऊपर बहुत सारे जो मतलब जो एजुकेटर्स हैं, जो लॉ के जो प्रोफेसर्स हैं, इन लोगों के दिमाग में कोई दोहराई नहीं है कि ये ऑफेंस अभी समय के साथ नहीं है। और Supreme Court ने भी ये कह लिया, मतलब यहाँ पे इसी बात को पॉइंट को ले लिया, मतलब उनके आर्गूमेंट में आपको ये पॉइंट वहाँ पे देखते हैं कि प्रोफेसर्स है, मतलब जो भी लीगल प्रोफेशनल्स है, इन सब के अनुसार ये ऑफेंस अभी समय के साथ नहीं है। तो यहाँ पे ये बेटर रहेगा कि इस ऑफेंस को मतलब अभी के टाइम के लिए हम इसको जो है मतलब टेम्पररी इसको हम सस्पेंड करेंगे। उन्होंने Supreme Court ने यहाँ पे कहा है कि all pending trials, appeals, proceedings with respect to the charges frame under section 124 A shall be kept in the abeyance. मतलब टेम्पररी इसको जो है हम यहाँ पे स्टे कर रहे हैं अनटिल द फर्दर ऑर्डर, जब तक Supreme Court का आगे का कोई ऑर्डर नहीं आ जाता, या फिर सरकार इसमें इसको जो सरकार ने जो बोला था, मतलब उनके जो सब सबमिशंस थे उसमें जो उनके वकील ने जो बोला था, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने जो बोला था कि हम इसको जो है रिकंसिडर करना चाहते हैं, तो जब तक इसको रिकंसिडर नहीं किया जाता, जब तक इसको रिकंस्ट्रक्ट नहीं किया जाता, या फिर जब तक उसको वहाँ से हटाया नहीं जाता, सारे के सारे ट्रायल वहाँ पे स्टे किए जाएंगे। और जिन जिन लोगों के खिलाफ ऑलरेडी समझा ट्रायल चल रहे हैं, ठीक है, ऑलरेडी जिनके खिलाफ ये ऑफेंस रजिस्टर है, तो वो कोर्ट में जा सकते हैं और वहाँ पे बेल के लिए वगैरह अप्लाई कर सकते हैं और उनको भी वहाँ पे रिलीफ वहाँ पे मिलेगा। तो अगर आप इसको देखेंगे, मतलब ये रूलिंग थोड़ा सा एक अभी कभी कभी ऐसा लगता है कि ये रूलिंग थोड़ा सा इतना समझ में नहीं आता है। एक तो इसको पूरी तरीके से स्ट्रक आउट नहीं किया, ठीक है, जो करना मतलब एक तो Supreme Court ने ये बोलना चाहिए था कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, freedom of speech and expression के खिलाफ जा रहा है, Supreme Court ने वो भी नहीं किया और इसको जो है मतलब एकदम से ऐसा कर दिया कि अभी ये किसी काम का नहीं है, ठीक है। सारे कोर्ट्स को बता दिया कि ये इसमें फ्रेश एफआईआर रजिस्टर नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये भी बोल दिया, मतलब एक तरीके से इसका इफेक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया है, मगर इसको वैलिडिटी चेक करने के लिए जो जिन बातों का कंसिडरेशन करना चाहिए था वो वहाँ पे नहीं किया है। क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि पहले वाला जो जजमेंट था केदार सिंह का, वो फाइव जजेस बेंच का था, उस उस रूलिंग को ये तीन जजेस बेंच का वो रूल नहीं कर सकता, ठीक है। तो फिर वहाँ पे इन्होंने ये बोला कि हमने वैलिडिटी नहीं देखना है, हम इसको बस कुछ समय के लिए वहाँ पे स्टे कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी आगे इसमें क्या होगा ये देखने लायक होगा, मतलब हम इसमें देखेंगे, अगर कुछ इसमें अपडेट आता है तो मैं वहाँ पे वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों के मतलब जो भी उसमें अपडेट आते हैं वो भी मैं आप तक मतलब वहाँ पे पहुँचाऊँगा। अगर आपको ये वीडियो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन लगता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी भी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।